नमस्कार किसान भाइयों, आपका अपना चैनल KISAN PARIWAR में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हेमराज बनारसी आपको बताना चाहूँगा कि हम अपने घर आँगन में खाली जगह में पपीते का पौधा लगाकर अपने परिवार के लिए पपीते का उत्पादन किस प्रकार से किया जाए। जैसा कि आप किसान भाइयों, मैं अपने स्वयं के घर पे खड़ा हुआ हूँ। आप देख रहे हैं कि ये पपीता का पेड़ लगा हुआ है। इस पपीते को लगाए हुए करीबन एक वर्ष हो, हो चुका है और इस पपीते के अंदर इसकी ये खासियत है कि इसके अंदर आप देखेंगे जैसा कि ये पपीते की हार्वेस्टिंग हमने करी है अभी। ये पपीता कम से कम दो से ढाई किलो का पपीता होता है इसमें और इसकी तीन चार बार हमने इस पौधे से हार्वेस्टिंग कर ली है। किसान भाइयों, जैसा कि हम मार्केट से पपीता ख़रीदते हैं तो उसमें क्या होता है कि पपीते को जब व्यापारी लेके जाता है तो उसमें क्या करता है कि वो स्टॉक करता है। जब ऐसा पक, पका हुआ पपीता नहीं मिलता है। उसका कारण ये रहता है कि वो ले जाके उसमें कार्बेट लगा के उसको पकाता है, जिससे कि केमिकल से पकता है। तो किसान भाइयों, हमारे परिवार को सुरक्षित रखना है और स्वस्थ रखना है तो इस तरीके का आप अपने घर के आँगन में, मेड़ पे या अन्य खाली जगह बाड़ा में आप अपने यहाँ पौधा लगा सकते हैं। मात्र ये एक वर्ष का पौधा है और इसमें चार बार हार्वेस्टिंग हुई। आप किसान भाइयों ये देखेंगे जिस प्रकार से इस पौधे के अंदर कम से कम डेढ़ सौ पपीते लगे हुए हैं। किसान भाइयों ये देख रहे हैं, इनका साइज़ भी देख रहे हैं आप कि ये पका हुआ पपीता ये अभी पौधे के अंदर लगा हुआ है। किसान भाइयों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम भी हमारी खाली जगह पड़ी हुई जहाँ पे भी घर के आँगन में या मेड़ में, प्लाट में या जहाँ पे भी हो, हमारी खेत, खेतों के मेड़ पे इस पौधे को लगाकर हम अच्छा उत्पादन ले सकते हैं और मार्केट में बेच भी सकते हैं और अपने परिवार को खिला सकते हैं। मैं आपको और बताना चाहूँगा कि हमने इसी प्रकार से दो चार पौधे और लगा रखे हैं। जैसा कि किसान भाइयों आप देख रहे हैं, ये भी हमारे बाड़े के अंदर थोड़ी सी खाली जगह पड़ी थी, इसके अंदर हमने ये पौधा लगाया। इसमें भी ढाई सौ से तीन सौ करीबन पौधे के अंदर पपीता लगे हुए हैं। किसान भाइयों देख, आप जैसा कि देख रहे हैं इस वीडियो में कि आपको बताना चाहूँगा कि कितना बड़ा पौधे के अंदर पपीता चालू हो जाता है। ये पपीता चालू हो चुका है, इसमें लगना प्रारंभ हो चुके हैं। आप ये देख रहे हैं ये छोटे-छोटे पपीता लगना चालू, और ये छोटे इसके कम से कम साल भर भी नहीं हुआ, छः महीना हुआ है अभी इस पौधे को, और छः महीने के अंदर फल देना चालू हो चुका है। तो किसान भाइयों ये आपको मैं बताना चाहूँगा कि हमारे घर के अंदर, छोटी सी जगह के अंदर, हम अपने प्लाट के अंदर किस तरीके से पपीता का उत्पादन कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसके अंदर भी ढाई सौ से तीन सौ पौधे एक पौधे के अंदर लग रही है। ये पुराने पौधे हम आपको बताना चाहेंगे, जैसा कि आपको देख रहे हैं वीडियो के अंदर, इसके अंदर भी दो से ढाई ढाई किलो के पपीता लगे थे, जो कि हमने पूरे वर्ष हम खाए, स्वयं खाए, हमारे परिवार को खिलाया और हमारे रात नातेदार, रिश्तेदार सभी को इसमें से पपीता खिलाया। तो एक ये छोटी सी टिप्स थी कि आप अपने खाली जगह के अंदर आप जैसी मार्केट मार्केट से जो पपीता लाते हैं, उसको काट के उसका बीज निकाल कर उसको दो चार आठ दिन तक धूप में सुखाएँ और उसके बाद में कहीं पे भी अपने गमले के अंदर या खाली जगह के अंदर उसको डाल दें और पपीता वो अंकुरित हो जाएगा और पौधा बन जाएगा। तो ये ना तो आपको नर्सरी जाना है, ना तो कहीं से पौधा ख़रीदना है। तो किसान भाइयों, ये छोटी सी टिप्स थी कि पपीता का उत्पादन करके हम अपने घर परिवार को भी खिलाएँ, परिवार को खिलाएँ, रिश्ते नातेदारों को भी खिलाएँ। तो इस वीडियो के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। आप जय जवान, जय।